और गुजारिश करता हूँ मिस्र की एक ऐसी होनहार, बाकमाल, खूबसूरत और दिलनवाज shayra से जिसे उर्दू ज़बान व अदब, उर्दू तहज़ीब और उर्दू शायरी से बेपनाह मोहब्बत है। Dr Walaa Jamal अल असीली काहिरा यूनिवर्सिटी में उर्दू की प्रोफेसर हैं, दुनिया की कई अदबी तंजीमों से वाबस्ता हैं और उन्हें उर्दू की पहली साहिब दीवान अरब नज़ात shayra होने का फ़ख्र हासिल है। बहुत फ़िक्र के साथ बहुत अच्छा शेर कहती है और बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ और दिलनशी तरन्नुम में उसको पेश करने का हुनर भी जानती है। तरन्नुम में कम पढ़ती हैं, तहत में पढ़ेंगी। हालांकि शबीना से वो कह रही थी कि मैंने तरन्नुम भी सीख लिया है, लेकिन आपको एक बात बता दूं कि उनके लहजे में अरब की चाशनी है, अरबी की चाशनी है, उर्दू ज़बान की मिठास भी है, लेकिन उनके फ़िक्र की गहराई और एहसास की ताज़गी आपको चौंकने पर मजबूर कर देगी। मैं डॉक्टर बशीर बद्र के इन अशार के साथ कि चांद सा मिसरा अकेला है मेरे कागज़ पर, छत पे आ जाओ मेरा शेर मुकम्मल कर दो, और तुम मुझे छोड़ के जाओगे तो मर जाऊंगा, यूं करो जाने से पहले मुझे पागल कर दो। आप ज़ोरदार तालियों से इस्तकबाल करें और उन्हें बता दें कि भोपाल के लोग अपने मेहमानों का कैसा इस्तकबाल करते हैं, कैसे उनकी शायरी को सुनते हैं। आइए मोहतरमा।
जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया इस खूबसूरत तारुफ़ के लिए। और मुझे तो बहुत खुशी हो रही है कि मैं यहाँ हिंदुस्तान में हूँ और ख़ास तौर पर कि मैं पहली बार यहाँ आई हूँ भोपाल में और अब लोगों से मुलाकात हो रही है। तो जब मैं एयरपोर्ट से आ रही थी तो मैंने पूछ लिया कि भोपाल में क्या ख़ास बात है, यानी एक ख़ास खाना है, एक ख़ास चीज़ देखने के लिए जो भी इस तरह से। तो मुझे जवाब जो मिला है यानी इसी तरह से तो मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि एक ख़ास बात मुझे नहीं मिला यहाँ। तो मैंने कहा कि शायद वहाँ के लोग ये ख़ास बात है, आप लोग हैं इसी शहर में। तो जो मैंने महसूस किया तो मैंने देखा कि आप लोग वही है, भोपाल के की ख़ास एक ख़ास बात है, आप लोग हैं, आप लोग बहुत अच्छे हैं और मेहमान नवाज़ भी है और अच्छी तरह से भी आ, सुनते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। तो पता नहीं यानी कहाँ से शुरू <laughs> या आगाज़ करूँ कहाँ से। तो मैं सोच रही हूँ कि बशर साहब के नक्श कदम पर चलूँ, फिर उसके बाद मैं आ, अपना कलाम पेश करूँ जो हमेशा मैं सुनाती हूँ। सदर साहब की इजाज़त से।
इरशाद इरशाद।
और मुझे भी बहुत खुशी हो रही है कि सदारत प्रोफेसर शहबर रसूल साहब की है, वो मेरे लिए बहुत अजीज़ है और हमारे उस्ताद भी है। और ख़ुशी भी हो रही है कि यहाँ मैं यहाँ हूँ, असातिज़ा की दरमियाँ भी हैं, उनसे मैं सीखती हूँ, तो ये मेरे लिए एज़ाज़ की बात है। एक ताज़ा गज़ल है, जैसे मैंने कहा चलूँगी।
दोस्तों, इनको सुनने से कबल एक बात को जहन में रख लें, ध्यान में रख लें कि अरबी का उर्दू सीखना बोलना आसान नहीं है। कोई अरबी इस तरह से नहीं बोल पाता। जो मेहनत इन्होंने की है प्रोफेसर Walaa Jamal ने, वो मेहनत की ये काविशों के लिए हर मिसरे पे इनको दाद दीजिएगा।
बहुत शुक्रिया
पढ़िए।
विजय विजय साहब का बहुत शुक्रिया और तमाम मुंतज़िमीन का भी जिन्होंने मुझे दावत दी। और जैसे इन्होंने कहा कि मेरी मादरी ज़ुबान तो अरबिक है, अरबी है, और उर्दू या हिंदी तो इक्तिसाबी ज़ुबान है, तो मैं यानी ख़ालिस मिस्री हूँ, ना पाकिस्तान गई ना हिंदुस्तान गई उर्दू सीखने के लिए, तो सब कुछ तो इजिप्ट में हो गया, यानी उर्दू मैंने सीखी भी इजिप्ट में, तो शायद मेरा लहजा तो थोड़ा सा अलग होगा और ये मेरे ख्याल से ये खूबी है, मुझे ये बात अच्छी लगती है। <laughs>
मोहतरमा, मिस्र को ज़ुलेखा के नाम से है ना और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के नाम से जाना जाता है। तो मैं चार मिसरे आपकी नज़र कर देता हूँ, और इतनी देर में हो गए कि उसकी नज़र उठी तो ख़रीदार हो गई, एक एक नज़र उसी की तलबगार हो गई।
जी क्या बात,
उसकी नज़र उठी तो तलबगार हो गई, एक एक नज़र उसी की तलबगार हो गई। उसने Walaa Jamal बताया था अपना नाम, और बज़्म जैसे मिस्र का बाजार हो गई।
वाह, बहुत शुक्रिया।
वाह वाह, क्या कहना है
पढ़िए।
चलिए, इस बात की वजह से मैं ये बढ़ना नहीं चाहती थी, लेकिन एक गज़ल से
तिवारी जी।
इरशाद इरशाद इरशाद
चंद अशार पढ़ती हूँ। उसकी रदीफ़ है ज़ुलैखा की तरह, तो मैं पढ़ूँगी अभी एक मतला और दो तीन शेर है जो मैं पढ़ना नहीं चाहती थी लेकिन पढ़ती हूँ, इन्होंने मुझे याद दिलाया।
इरशाद।
उससे मिलकर हुई मखमूर ज़ुलैखा की तरह,
आहा आहा
हाँ, क्या बात है
उससे मिलकर हुई मखमूर ज़ुलैखा की तरह, मैं भी हूँ इश्क में मसहूर ज़ुलैखा की
जुलेखा के,
आहा, वाह वाह
तरह।
हाँ क्या कहना है, वाह।
वाह वाह वाह।
बहुत शुक्रिया।
बहुत
मेरा आईन है ईसार किसी मेरा का, मेरा आईन है ईसार किसी मेरा का, और बेबाकी है दस्तूर ज़ुलैखा की तरह,
क्या कहना है, वाह वाह वाह
वाह वाह वाह वाह
और बेबाकी है दस्तूर ज़ुलैखा की तरह।
वाह,
इश्क सच्चा हो मुक़द्दस हो तो मरता कब है, इश्क सच्चा हो मुक़द्दस हो तो मरता कब है, इश्क में यूं हूँ मैं मशहूर ज़ुलैखा की तरह।
मरता कब है? वाह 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 वाह।
बहुत शुक्रिया। इश्क का क्या भला हासिल है सिवाय इसके, इश्क का क्या भला हासिल है सिवाय इसके, होश से हो गई मैं दूर ज़ुलैखा की तरह।
वाह, क्या कहना, वाह वाह
बहुत शुक्रिया। तो ये आपकी वजह से मैंने ये कलाम सुनाया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो एक गज़ल सुनाती हूँ और सुनाते वक्त या इसी तरह से ये लोग जो हंस रहे हैं नहीं हंसेंगे क्योंकि ये एक सीरियस गज़ल है। तो गज़ल का मतला है कि
ये लोग ये लोग कोरोना में सीरियस नहीं हुए तो अब क्या होंगे? बढ़िया।
<laughs> सही बात। <laughs> बिगड़े बिगड़े से हैं हालात, गज़ल कैसे लिखूं, बिगड़े बिगड़े से हैं हालात, गज़ल कैसे लिखूं, खून में गर्क है बरसात, गज़ल
वाह,
आहा हा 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 वाह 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 वाह, अरे वाह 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 वाह,
कैसे लिखूं, बिगड़े बिगड़े से हैं हालात, गज़ल कैसे लिखूं।
क्या कहना है, वाह वाह वाह,
क्या कहना, वाह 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 वाह,
बहुत शुक्रिया। खून में खून में गर्क है बरसात, गज़ल कैसे लिखूं, दूर तक राख है शोले हैं सुलगते हुए घर, दूर तक राख है शोले हैं सुलगते हुए घर, जब नकाबों में हूँ जज्बात, गज़ल कैसे लिखूं, जब नकाबों में हूँ जज्बात, गज़ल कैसे लिखूं।
आहा, क्या कहना, वाह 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 वाह, अरे क्या कहना दोस्तों, इस्तकबाल होना चाहिए, इतना अच्छा शेर पढ़ा, वाह वाह वाह,
बहुत बहुत शुक्रिया। सुन लीजिए। चीख उठता है कलम देख के बच्चों पे सितम,
आहा,
चीख उठता है कलम देख के बच्चों पे सितम, कांपने लगते हैं ये हाथ, गज़ल कैसे लिखूं।
हाय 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 हाय, वाह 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 वाह।
कांपने लगते हैं ये हाथ, गज़ल कैसे लिखूं। सुर्खियाँ खून में हैं डूबी हुई अखबारों की।
क्या कहना है, वाह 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 वाह।
सुर्खियाँ खून में हैं डूबी हुई अखबारों की, घर की चौखट पे हैं सदमात, गज़ल कैसे।
हाय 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 वाह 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 वाह।
सुर्खियाँ खून में हैं डूबी हुई अखबारों की, घर की चौखट पे हैं सदमात, गज़ल कैसे लिखूं।
वाह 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 वाह।
और सांस लेने नहीं देती मुझे बारूद की बू,
हाय हाय क्या कहना है, वाह।
सांस लेने नहीं देती मुझे बारूद की बू, ज़हन पर छाई हैं अमवात, गज़ल कैसे लिखूं।
क्या कहना है, वाह वाह वाह।
सांस लेने नहीं देती मुझे बारूद की बू, ज़हन पर छाई है अमवात, गज़ल कैसे लिखूं।
वाह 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 वाह।
बहुत बहुत शुक्रिया।
वाह वाह।
और रोशनी जलते मकानों से मिली है इसको,
वाह वाह।
रोशनी जलते मकानों से मिली है इसको, है बहुत सहमी हुई रात, गज़ल कैसे लिखूं।
वाह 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 वाह।
क्या कहना है,
है बहुत सहमी हुई रात, गज़ल कैसे लिखूं।
दोस्तों इजिप्ट से आई Walaa Jamal आपके दर्द की तर्जुमानी कर रही है, आप खामोश बैठे हैं यार। वाह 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 वाह
वाह वाह वाह
बहुत शुक्रिया।
वाह वाह।
और आखिरी शेर है इसी गज़ल का कि फ़िक्र को रोनती रहती है धमाकों की सदा,
आहा,
वाह।
फ़िक्र को रोनती रहती हैं धमाकों की सदा, मुंतशिर जब हूँ ख़यालात, गज़ल कैसे लिखूँ।
धमाकों की सदा, वाह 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 वाह, अरे वाह वाह वाह, खुश रहिए खुश रहिए, वाह वाह वाह
मुंतशिर जब हूँ ख़यालात, गज़ल कैसे लिखूँ।
क्या कहना है, वाह वाह वाह।
ये सब आपकी वजह से। <laughs> बहुत बहुत शुक्रिया।
वाह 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 वाह। हाँ
देखिए, मैं तरन्नुम में बढ़ नहीं सकती जैसे शबीना अदीब साहिबा और सबा साहिबा, तो मेरा तरन्नुम तो अलग है और अब लोगों को यानी अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि मेरे <laughs>
नहीं नहीं, आप पढ़िए, आपके जो पढ़ रही हैं, आप जो पढ़ रही हैं वो पढ़िए।
ठीक है, दो दो शेर मैं बढ़ती हूँ तरन्नुम में, लेकिन नहीं कहूँगी कि ये तरन्नुम है, ये शायद बकवास है, लेकिन मैं बढ़ती हूँ <laughs> इसी तरह से सिर्फ एक या दो शेर है।
अरे अरे तहत में पढ़ो आप, तहत में पढ़ो, काहे वो बोला तहत में पढ़ो।
आखिर को आप आ ही गए मेरे ख्वाब में,
हाँ क्या बात है, वाह।
आखिर को आप आ ही गए मेरे ख्वाब में, एक बाब और जुड़ गया दिल की किताब
ये तो
आए हाय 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 वाह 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 वाह, अरे वाह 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 वाह,
में।
ये तो
आखिर को आप आ ही गए
क्या अच्छा तरन्नुम है।
ये तो सारे मुगालते का शिकार हो गए, पता नहीं किसको कह दिया आप।
मेरे ख्वाब में।
हाँ वाह वाह वाह,
<laughs> ये जुड़ी तारीफ है, मुझे पता है। <laughs>
<laughs>
फिर से किसी के इश्क में जलने लगा है दिल,
हाय हाय,
फिर से किसी के इश्क में जलने लगा है दिल, फिर रूह मुब्तला है पुराने अज़ाब में, फिर रूह मुब्तला है
हाय हाय,
क्या कहना है।
पुराने अज़ाब में। आखिरी शेर है। दरिया रवा था उनकी निगाहों के सामने, दरिया रवा था उनकी निगाहों के सामने, जो उम्र भर डूबे रहे एक शराब में।
निगाहों के सामने। हाय हाय, वाह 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 वाह।
बस ये तरन्नुम नहीं है जैसे मैंने कहा, लेकिन ठीक है।
नहीं, ये ये तरन्नुम शबीना अदीब सही करा देंगे आपका, इनको उस्ताद बनाना पड़ेगा आपको।
<laughs> सही, तो मुझे आप सिखाएंगे।
हाँ
<laughs> हाँ, ये तो हाँ अरबी लाइन है,
एक दो शेर और पढ़ दीजिए।
ठीक है। आ, मुझे तो हिंदुस्तान की तहज़ीब बहुत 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 अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा। तो आ, और यहाँ रहना चाहती हूँ, बार बार मैं कहती हूँ लेकिन रह नहीं सकती हूँ, अफसोस की बात। तो आ, काश, लेकिन क्या कहूँगी मैं काश के अलावा। तो कभी कभी तो ये तहज़ीब, इसी तहज़ीब की झलक आ, मेरी शायरी में भी होती है। तो एक मतला दो शेर सुनाती हूँ। नामुकम्मल सी कहानी में मिले थे हम तुम,
हाँ, क्या कहना है।
नामुकम्मल सी कहानी में मिले थे हम तुम, सिर्फ एक बार जवानी में
हाय
हाय
मिले थे हम तुम।
हाय,
वाह
नामुकम्मल सी कहानी में
क्या कहना है।
वाह वाह, क्या अच्छा मतला है भाई,
मिले थे हम तुम,
वाह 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 वाह।
बहुत लोगों को छेड़ दिया आपने। वाह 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 वाह।
बहुत शुक्रिया। सिर्फ एक बार जवानी में मिले थे हम तुम।
ये चचा पूछ रहे बराबर वाले से कि भैया कब मिले थे।
और जिसको याद है तो कह सकते हैं कि याद है, ठीक है, इस इशारे से बढ़ने के बाद याद है, बढ़ने से पहले। क्या तुम्हें याद है संगम के किनारे एक दिन, क्या तुम्हें याद है संगम के किनारे एक दिन, गंगा जमुना की रवानी में मिले थे
हाँ,
हाँ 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 हाँ, वाह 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 वाह
हम तुम।
क्या कहना,
वाह
क्या तुम्हें याद है संगम के किनारे
वाह वाह वाह।
क्या कहना, वाह वाह वाह।
एक दिन, गंगा जमुना की रवानी में मिले थे हम तुम।
मोहब्बत में क्या कौमी यकजहती है। वाह वाह वाह।
हाँ,
आ, मेरा नाम तो मोहब्बत है।
आबशारों की तरह जो था रवा आँखों से, आबशारों की तरह जो रवा था आँखों से, उस उबलते हुए पानी में मिले थे हम तुम,
वाह,
वाह वाह वाह,
ना मुकम्मल सी कहानी में मिले थे हम तुम। अफसोस की बात।
बहुत बढ़िया वाला
क्या कहना,
बहुत शुक्रिया। <laughs> तो दो तीन अशार सुनाती हूँ एक गज़ल से, तो मतला भी सुना सकती हूँ।
वाला ये।
जिसके दिल में तरस नहीं होता, जिसके दिल में तरस नहीं होता, इश्क में टस से मस नहीं होता।
वाह, क्या कहना, आ क्या कहना, वाह वाह, क्या काव्य इस्तेमाल किया है, क्या काव्य इस्तेमाल किया है।
जिसके दिल में तरस नहीं होता, इश्क में टस से मस नहीं होता। <laughs> और इश्क होता है बरमला इसमें, इश्क होता है बरमला इसमें, इस कदर पेशो पस नहीं होता।
हाँ, आ क्या बात है,
वाह,
और सुन लीजिए ये शर, अपना होकर भी ये नहीं अपना, अपना होकर भी ये नहीं अपना, दिल पे इंसान का बस नहीं होता।
हाँ
अपना होकर भी ये नहीं अपना, दिल पे इंसान का बस नहीं होता। और बहुत शुक्रिया। मेरी आँखों में अश्क मत ढूंढो, मेरी आँखों में अश्क मत ढूंढो, खुश्क फूलों में रस नहीं होता।
आ क्या कहना है, वाह
मेरी
अरे वाह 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 वाह
वाह
आँखों में,
वाह वाह वाह,
वाह वाह वाह, क्या अच्छा शेर है,
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत
अरे क्या शेर हो गया यार, खामोश बैठे हो।
वाह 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 वाह
शुक्रिया,
वाह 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 वाह,
वाह,
कैसे करूँगी।
अरे वाह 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 वाह,
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत अच्छा।
अरे क्या कहना, क्या मिसरा लगा दिया है।
फिर पढ़ो बोला, फिर पढ़ो,
मेरी आँखों में अश्क मत ढूंढो,
आ हा हा हा,
वाह वाह,
मेरी आँखों में अश्क मत ढूंढो, खुश्क फूलों में रस नहीं होता।
मिसरे सानी का जवाब नहीं है भाई। वाह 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 वाह, अरे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
बहुत शुक्रिया। और
यहाँ फिफ्टी परसेंट खुश फूल ही है। हाँ
एक और शायर अच्छा है, बढ़ती हूँ अभी। और ये शेर तो जौहर कंबोली साहब और शबीना अदीब साहिबा के लिए नहीं है, ठीक है, बस। <laughs> क्योंकि दोनों माशाअल्लाह एक साथ है और नज़र ना लगे।
अच्छा उनके लिए नहीं है। <laughs>
<laughs> तो चाहे कितना भी हो सफ़र लंबा, चाहे कितना भी हो सफ़र लंबा, हम सफ़र हम नफस नहीं होता।
हाँ,
बहुत अच्छा
चाहे कितना भी हो सफ़र लंबा, हम सफ़र हम नफस नहीं हो, नहीं होता। ये आप दोनों के लिए नहीं है, मैंने कहा। <laughs>
वाला।
ठीक है जी, बस एक गज़ल सुनाती हूँ।
बहुत लंबा सफर कर जाएगा।
वाला एक मतलब एक शेर पढ़ दो।
आपको कहानी पसंद है या नहीं ये बताइए।
अभी फहरिस्त भी बहुत तवील है।
वाला वाला क्या बोल रहे?
एक मतला एक,
बस काफ़ी है, वो कह रहे कि काफ़ी है तो मैं चलती हूँ।
एक मतला एक शेर।
हाँ ठीक है ठीक है। एक मतलब एक शेर है। तुम्हारी रही मेहरबानी बहुत, तुम्हारी रही मेहरबानी बहुत, इन आँखों से टपका ही पानी बहुत।
वाह।
तुम्हारी रही मेहरबानी बहुत, इन आँखों से टपका ही पानी बहुत। और हर, हर एक याद ज़ख्म जिगर बन गई, हर एक याद ज़ख्म जिगर बन गई, मेरे काम आई निशानी बहुत।
वाह।
बहुत बढ़िया,
और आखिरी शेर ये कि ज़ुबान में बहुत सादगी थी मगर, ज़बां में बहुत सादगी थी मगर, थी आंखें तुम्हारी सियानी बहुत।
बहुत अच्छा। दोस्तों ताली बजा के स्वागत कीजिए अपने बाहर के मेहमान का। वाह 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 वाह।